नमश्कार दोस्तों मैं नाम स्वापने शुक्ला है और मैं एक और मज़ेदार ट्रिक के साथ आ गया हूँ जी हाँ मुझे पता है कि बहुत सारे आप जैसे लोग होंगे जो सोचते होगी में पास Android फोन में जो Android को वर्जन है वो KitKat है या Lollipop है या फिर Marshmallow है तो लेकिन ये सब versions में आपको Nougat होने के बाद भी सिर्फ और सिर्फ आपको कुछ ही फोन जैसे की पिक्सल है तो पिक्सल या पिक्सल एकसल में ही आपको गूगल का वर्चुल असिस्टेंट मिलता है और अगर सीडी की बात करे तो वो सिर आपी फोन हो तो उसमें कोई भी वर्चुल असिस्टेंट नहीं होता है तो आज मैं आपको इस वीडियो में एक वर्चुल असिस्टेंट दिखाने वाला हूँ जो आपकी जो बेसिक नीड है वर्चुल असिस्टेंट की वो पूरी कर सकता है तो जी हां ये जो वर्चुल जो मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में वो आपको Google Play Store पे नहीं मिलेगा Indian Google Play Store की जहां तक मैं बात करूँ वहाँ पे available नहीं है वो आपको नहीं मिलेगा और उसका नाम है Hound तो Hound जो है उसका link में नीचे description में दे दूँगा और वहाँ से आप जाके download कर सकते हैं तो चलिए इंट्रो देख लेते हैं उसके आप मैं आपको बताता हूँ कि क्या-क्या इसमें कर सकते हैं तो यह है application इसका नाम है Hound आपको इसके लिए net की connectivity होने चाहिए तो मैं net on कर देता हूँ अपने wifi से connect कर लेता हूँ तो यह है application जैसे कि आप देख सकते हैं या पर कुछ particular questions भी है जो आप पूछ सकते हैं आप जैसे कि for example कुछ weather के बारे में या फिर कुछ hotels के बारे में, locals के बारे में, calculator, games, music, कुछ भी मतलब जैसे कि book a taxi, Uber, यह सब कुछ भी बहुत सारी questions है जो basically आप इससे पूछ सकते हैं तो चलिए हम लोग एक basic सा question पूछते हैं Tell me a joke एक second में इसके आवाज English Did you know that you can actually pet molten lava, only once though जोग था ही है, चलो हसी नहीं है लेकिन फिर भी यह basically response तो कर रहा है What is your name You can call me hound तो इस बोल रहा है कि you can call me hound यह भी अच्छा है, मतलब basically कुछ चीज़ सर्च कर रहा है Tell me something about google.com 30 Rock is an American television comedy series created by Tina Fey which airs on NBC कभी-कभी थोड़ा सा lag होता है क्योंकि dot को उसने dot full stop जैसा कुछ नहीं लेकि उसने word considered किया तो फिर देखते Google search करते से Tell me something about Google Showing Google search results Tell me something about Google Here is the music album Google by तो यह Google का music album दिखा रहा है जैसे कि आप देख सकते हैं तो basically आप इसे कुछ funny questions पूछ सकते हैं तो यह वह भी सुन रहा है Tell me a story Once upon a time there was a little mouse who lived in a hole in the farmer's wall यह story था और चोटा था story लेकिन story था यह यह वैसे ही काम करेगा जैसे कि बाकी सब virtual assistant for example S voice को ले लीजिए CD को ले लीजिए यह सब काम करता है वैसे बस फिलाल में कुछ tasks शायद यह ना कर पाया है जैसे कि open camera Showing search results for open camera तो यह कुछ ऐसे tasks नहीं कर सकता लेकिन यह एक search assistant है complete assistant नहीं है एक search assistant है जो कि आपकी basic needs जो होगी वह पूरी कर सकेगा तो इसकी link आपको मैं description में दे दूँँगा तो अगर आपको चाहिए तो आप उधर से download कर सकते हैं आपको अगर यह video पसंद है तो please मैं चैनल को subscribe कर लें like कर दीजिए इस video को अगर आपको पसंद है तो और subscribe कर लिजिए में चैनल को अगर अभी तक आपने नहीं किया हो तो और मैं आपसे अगली वीडियो में मिलता हूँ तब तक के लिए बाइ बाइ